प्रश्ट किया मैंने ये जानना चाहा कि जो 18 कोल्ड स्टोरेज कृशी मंत्राले में पंजी कृष्ट है उनकी खुल स्टोरेज शम्ता क्या है इसकी जानकारी मंत्री जी को नहीं मैंने ये जानना चाहा कि कुल कितना सेल्स टेक्स कुल कितना मंडी टेक्स कुल कितना अनुकिया परमीट शुल्क कोल्ड स्टोरेजों ने साशन को दिया है इसकी भी कोई जानकारी नहीं थी मंत्री जी ने साफ साफ उतकर दिया कि cold storage हों से कोई भी राजस को प्राप्त नहीं हो रहा है और पिछले 14 वर्षों में कभी भी किसी भी cold storage की जाच नहीं की गई है जग जाहिर है कि cold storage हों में कई चीजों का भंडारन होता है अवैद भंडारन होता है काला बजारी भी होती है ऐसे में पिछले 14 वर्षों में कृशी मंदी ने एक भी cold storage की जाच क्यों नहीं करे साथ ही जो cold storage हों से एक मात्र राजस्व सरकार को मिल रहा है वो है अनुग्या परमिट के माध्यम से 2017 में 197 अनुग्या परमिट जारी किये गए जिसके विरुद्ध 2,4,42,327 रुप्या सरकार को प्राप्त हुआ यह 2017 क्या आप रहे है पिछले 14 वर्षों में जो RTI से मैंने जानकारी निकाली है 2,22,804 अनुग्या परमिट जारी किये गए अगर इसी बेसिस पे कैल्कुलेट करें मतलब एक अनुग्या परमिट का लगभग 2,245 रुप्या आता है तो 2,22,804 अनुग्या परमिट जो क्रिशी विभाग ने पिछले 14 वर्षों में जारी किये है कम से कम 500 करोर रुप्ये का राजस्व सरकार को मिलना था उसका कोई हिसाब नहीं दे रहे है सीधे सीधे यहाँ पर बोल रहे है कि हमको एक रुप्या राजस्व कोल्ड स्टोरेजों से नहीं मिला जब वानेज जी कर नहीं मिल रहा है मंदी शुल्प के लिए उनको मुक्त कर दिया गया है एक दो चीजे बची थी उनको भी मुक्त कर दिया गया है इमली को इत्यादी को ऐसे में कोल्ड स्टोरेजों से जो पिछले 14 वर्षों में राजस्वा आना था उसका क्या हुआ इस पर जाच होनी चाहिए कम से कम 500 करोड रुप्य की महरबानी उन पर करी गई है इस सरकार की साथ ही आज हमारी तरफ से सगन प्रस्ताव लाया गया कुम्टेर में 24 जन्वरी 2018 को नरायन पूर जिला छोटा डोंगर में डियार जी के दो सब इंस्पेक्टर और चार जवान शहीद हुए लगातार हमारे जवान नक्सली घटनाओं में शहीद हो रहा है एक तरफ के धान समा चल रही है दूसरी तरफ एक परवरी से छे फरवरी तक नक्सलीों ने बसकर बंद करा कर वहाँ पर जो टांडव किया इस पर सरकार पूरी तरह से नाकाम है इसलिए हमारी तरफ से नक्सलवात को लेकर भी एक स्थगन प्रस्ताव दिया गया है मुझे बताया गया है सची वाले के द्वारा कि वो अभी विचारा की पूरी प्रदेश के दो साला संबन्दित माननी मंतरी जी से जानकरी चाहा माननी मंतरी जी ने एक सो पंद्रा दो साला वोका पंजियन बताया और उसके बाद हम लोग ने सवाल किया माननी मंतरी जी से कि ऐसे गोवसालाएं हैं जो बिना गाय के भी पालन हो रहे हैं लेकिन उनको राज सरकार ने दो गोवसालाओं को 4,99,000 रुपे और एक गोवसालाए जहां 31,00,000 रुपे दिया है तो इन्हों ने इन पे अपने प्रस्ने किया और उसके बाद ऐसे गोवसालाएं माननी मंतरी जी ने दिखाये जहां उन्हों ने गोवसालाओं का संक्या जीरो बताया लेकिन आमने पूछा मृत गोवसालाओं का तो जहां जीरो बताया उन्हों ने वहाँ पे भी मृत गोशित किया है तो उसके अलावा पूरे प्रदेश में आप देखेंगे इस दो सालों में 6325 गाय और पसुवों को बिर्ती हुई है ये सिदा सिदा सरकार की नाकामी है और सरकार इसमें बहुत बड़ा गड़़ु हुआ है इसलिए सरकार पे हम लोगा आरोप था और सरकार के जवाब से स कुंडा गाउ जीले में चार गवसालाओं का पंज़िन हुआ है मंतरी जी का जवाब था जिन? गवसालाओं का पंजयन होता है उनी गवसालाओं को हम लोग अनुदान देते हैं जबकि मेरे छेत्र में पूरु मंत्री लता हुसेंडी जी और परितोष त्रिपाथी जी इनको भी अनुदान दिया गया जबकि मंत्री जी के उत्तर में इन गवसालाओं का कहीं जिक्र नहीं है तो सरकार कहीं न कहीं, अपने अपने को दे रहे हैं अंदाबाटे रेवडि अपने-अपने को दे जो उनके आदमी हैं, जो उनके कारे करता हैं, वेसे लोगों को भी अनुदान दिया गया है, जबकि सरकार का और मंत्री जी का जबाब था, जहां गउसेवा ऐधायोग में, जिनका पंजियन होगा, उन्हीं को अनुदान देते हैं, जबकि मेरे छेत्रे में ऐसा नहीं हुआ है. सरकार लगातार यूटर्न ले रही है, जबकि मेरे जबकि मेरे रही है, जबकि मेरे रही है, जबकि मेरे रही होगी होगा, यह अबभूत पूरी स्टी पूरे देश में इस प्रकार की घटनाएं नहीं घटी है, यह पूरे देश की पहली घटना है, कि 36 गड़ सरकार के निर्देश पर पंचायतों के पैसा भैंग अधिकारियों ने बिना सरपांच और सची के हस्ताक्षर के उसे चिफ्स में हस्तांतरं कर दिया गया ये थोड़े बहुत रासी नहीं सेक्रो करोड का मामला है इसमें सिधा सिधा जिन अधिकारियों ने आदेश दिया जिन अधिकारियों ने हस्तांतरं किया बैंक के अधिकारी सरकार के अधिकारी इन पे इन दोस्यों पे करवाई होना चीए जो बिना हस्ताक्षर के हस्तांतरी किया एक नमूना यहां देखने मिला है पुरे रेस भर में इप हेले हुआ। यह पहला राजर यह है इसमसर कार प्रतमा हो चुती है। dollar इसमें फी प्रतम प्रतम हो पा करा देगि करने ली में मुझी अधिर आखे हैं। dollar इसमें डातम हो दो ही है। स्राइब आज शत्यज़ आर्थिक सर्वेक्षाण वर्ष 17-18 और इसके कुछ प्रोमुक बिंदू जो आज हिताब का अज रिमोशन हुआ सांखी की संचनाले की द्वारा छत्यज़ राजी के जी एस डीपी वर्ष 17-18 में दो लाग ब्यन्बे हजार छत्यज़ गड़ का कुल जी एस डीपी दो लाग ब्यन्बे हजार करोड जो 16-17 में दो लाग बैसट हजार करोड अन्मानित था इस प्रकार जी एस डीपी का ग्रोथ जो है विकास दर है दो बैसट से दो ब्यन्बे हजार करोड जार दसमला दो दो प्रतिशत का अनुमान है 36 गड़ और भारत के जी एस डीपी के तुलनात्मा का जम करें तो 36 गड़ का 17-18 का ग्रोथ 6.65 और वैसे ही रास्ति ग्रोथ जो है नेसल ग्रोथ है 6.5 परसेंट रहा है जी एस डीपी के अलगलग घटकों में यदि हम देखें क्रिसी और जोगिक शेत्र और सेवा शेत्र सर्विस सेक्टर अगरिकल्चर सेक्टर में रास्ति जो ग्रोथ है 2.13 है सत्यगर में 2.89 है और जोगिक शेत्र में रास्ति प्रतिशत 4.37 है सत्यगर का 5.84 और सर्विस सेक्टर में 8.28 के अगर्स में 9.46 यह नुमानित अलग अलग तुनलात्मक जी एस डीपी के विकास के दर रहा छेत्रवार अलग अलग तीनों छेत्र में योगदान क्या रहा है अगरिकल्चर सेक्टर का और जोगिक छेत्र का और सेवा छेत्र का क्रिसी छेत्र का भारत में नेशनल एवरेज 14.6 प्रतिशद हमारा अचेत्रिगड का 17.1 प्रतिशद और जोगिक छेत्र नेशनल एवरेज 30.6 और हमारा स्टेट का 47.7 और सर्विस सेक्टर सेवा छेत्र में भारत का 54.8 और हमारा 35.2 प्रतिशद रहा प्रतिव्यक्ति आए जो है वो 92,035 रुप्या 9.22 का ग्रोथ इस पे प्रतिव्यक्ति आमदनी में हुआ है इस प्रकार से अलग अलग शेत्रों में जो आर्थिक विकास हुआ है उसके सर्विक्षण की प्रतिश और आज इस किताब का भी मूशन किया प्रतिश प्रतिश है आकर्षन आया था अधनिस शीवरतन सर्मा जी का इछले 75-76 में जो किसान लोग रिंड लिये थे और रिंड नहीं पटाने पर उसका डिग्री हुआ है और डिग्री होने के बाद उक्तर जमीन समीति के नाम पर कर दिया गया है मानिस शीवरतन जी का खाता है कि जमीन किसानों को आपस मिलना चीए मैं कहा कि ऐसा कुल प्रावधा नहीं है ये 75-73 का प्रकरन है उसके जमीन का मालिक सकारी समीति हो गया है और उसको सिधा सिधा किसान को नहीं दिया जा सकता ये प्रकरन्था और भाटापारा में मात्र दो लोग हैं ऐसे और सिंगा में 16 लोग ऐसे किसान है जिसकी जमीन पूरों में 74-75 में डिग्री से सकारी समीति को प्राप्त हुआ है यही मांग सर्मजी कर रहे है धना प्राप्त हुआ है